स्पाइन में फ्यूजन सर्जरी का क्या मतलब है? नॉर्मली स्पाइन हमारी इस तरह की होती है, इसमें ऐसे मूवमेंट होता है हर लेवल पे, तभी हम गर्दन मोड़ पाते हैं या कमर से मोड़ पाते हैं और पीछे की तरफ रिवर्स हो पाते हैं। तो नॉर्मली जब स्पाइन का नॉर्मल मूवमेंट हमें बंद करना होता है तब उसको हम फ्यूजन सर्जरी कहते हैं। फ्यूजन सर्जरी में एक बार हमने स्पाइन को फिक्स कर दिया या फ्यूज़ कर दिया इस तरह से, तो उसमें फिर मूवमेंट पॉसिबल नहीं रहता। फ्यूजन सर्जरी नॉर्मली इस तरह से स्क्रू लगा के होती है। फ्यूजन सर्जरी में इस तरह से स्क्रू लगाए जाते हैं और इस तरह से एक रॉड लगाई जाती है उसके बीच में, तो और उससे इस तरह से स्पाइन का मूवमेंट हम पूरी तरह से बंद कर देते हैं। कभी-कभी एडिशनली हमें वर्टिब्रा में आगे की तरफ डिस्क को निकाल के उसकी जगह पे केज या आर्टिफिशियल डिस्क जैसी चीज़ डालनी पड़ती है, जिससे भी हम फ्यूजन रोक फ्यूजन करते हैं और मूवमेंट ख़त्म कर देते हैं। फ्यूजन सर्जरी कभी-कभी ज़रूरी हो जाती है, ख़ासतौर से जब डीजनरेटिव कंडीशंस हो जिसकी वजह से बैक पेन काफ़ी सिम्टोमेटिक रह रहा हो, या कभी अगर बोन आगे स्लिप होने लग जाए, या अगर कभी इन्फेक्शन हो, या अगर कभी कमर में चोट लगी हो जिसकी वजह से फ्रैक्चर हो गया हो, तो इन सिचुएशंस में फ्यूजन सर्जरी करनी ज़रूरी हो जाती है। फ्यूजन सर्जरी अपने आप में बहुत ही सेफ़ और इफ़ेक्टिव तरीका है बैक बैक पेन या नेक पेन रिलेटेड इश्यूज़ को ट्रीट करने का। आजकल जो हम स्क्रूज़ डालते हैं स्पाइन में फ्यूजन सर्जरी में, वो ग्रेड वन टाइटेनियम के होते हैं, जो बॉडी में किसी भी तरह का रिएक्शन नहीं करते, बहुत मजबूत होते हैं और इनका कोई बॉडी में किसी तरह का एलर्जिक रिएक्शन नहीं होता। Fusion surgery can give you a very pain free life for future. Thank you.